EXAM21 के प्लेटफॉर्म पर आपका welcome है। इस सेशन में हम लोग उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे और यह सारे क्वेश्चंस या यह प्रश्नों की जो श्रृंखला है यह उत्तर प्रदेश राज्य के पॉपुलेशन यानी जनसंख्या से रिलेट है या जनसंख्या से संबंधित सारे क्वेश्चन है और यह सभी प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं और एग्जाम के लिए इम्पॉर्टेंट हैं, बार-बार एग्जाम में आते भी हैं। तो आइए इन प्रश्नों के जो श्रृंखला है उसको हम लोग प्रारंभ करते हैं। इस सेशन का, इस जनसंख्या से संबंधित जो ये सेशन है, प्रश्नों की श्रृंखला है, इन श्रृंखला को हम लोग प्रारंभ करते हैं। और इस सेशन का फर्स्ट क्वेश्चन है, पहला प्रश्न है, भारत की जनसंख्या का लगभग कितना भाग उत्तर प्रदेश में रहता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत की जनसंख्या का लगभग कितना भाग उत्तर प्रदेश में निवास करता है अथवा रहता है? ऑप्शन ए है पांचवा, ऑप्शन बी है छठा, ऑप्शन सी है सातवां एंड ऑप्शन डी है आठवां। ओके, तो इसका सही आंसर होगा बी, लगभग छठा भाग उत्तर प्रदेश राज्य में निवास करता है, यानी भारत की जनसंख्या का लगभग छठा भाग उत्तर प्रदेश में निवास करता है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर टू, वर्ष 2011 के अनुसार किस जिले में साक्षरता उच्चतम है? ओके, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार यह पूछा भी गया है एग्जाम में, यूपीपीसीएस 2011 में भी आया, कई बार यह प्रश्न आए हैं, आर ओ ए आर ओ में भी यह क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसलिए सारे जो क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छे से आप लोग देखिएगा। प्रश्न को एक बार फिर हम लोग देख लेते हैं। वर्ष 2011 के अनुसार किस जिले में साक्षरता उच्चतम है? ऑप्शन ए है Gautam Buddh Nagar, option B Ghaziabad, option C Kanpur Nagar, option D है औरैया। तो इसका सही आंसर होगा A, Gautam Buddh Nagar. Okay, literacy की बात कही जा रही है, साक्षरता। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या थर्ड यानी क्वेश्चन नंबर तीन, उत्तर प्रदेश में जनसंख्या में दशकीय वृद्धि दर सर्वाधिक थी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं। प्रश्न को एक बार फिर हम लोग देख लेते हैं। प्रश्न संख्या तीन, उत्तर प्रदेश में जनसंख्या में दशकीय वृद्धि दर सर्वाधिक थी। ऑप्शन ए है 1961 से इकहत्तर के दौरान, ऑप्शन बी है 1971 से इक्यासी के दौरान, ऑप्शन सी है 1981 से इक्यानवे के दौरान और ऑप्शन डी है 1991 से 2001 के दौरान। तो इसका सही आंसर होगा सी, 1981 से 1991 के दौरान। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना है इसको। बढ़ते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या चार है। प्रश्न संख्या चार कह रहा है, सन 2001 से 2011 की अवधि में उत्तर प्रदेश की दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर रही है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर रही है। ऑप्शन ए कह रहा है बीस दशमलव चार छः प्रतिशत, बी कह रहा है बीस दशमलव जीरो नौ प्रतिशत, सी कह रहा है बाईस दशमलव वन नाइन प्रतिशत और डी कह रहा है ऑप्शन डी अट्ठारह दशमलव छः नौ प्रतिशत। ओके, तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका सही आंसर होगा बी। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं हम लोग। प्रश्न संख्या पांच है, किस दशक में उत्तर प्रदेश जनसंख्या वृद्धि दर राष्ट्रीय औसत से अधिक रही है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ऑप्शन ए है 1941 से इक्यानवे, ऑप्शन बी है उन्नीस सौ इक्यावन से इकसठ के दशक में, ऑप्शन सी कह रहा है 1961 से इकहत्तर के दशक में एंड ऑप्शन डी कह रहा है 1971 से इक्यासी के दशक में। तो इसका सही आंसर होगा डी, 1971 से इक्यासी के दशक में उत्तर प्रदेश जनसंख्या वृद्धि दर राष्ट्रीय औसत से अधिक रही है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान रखना है। प्रश्न संख्या क्वेश्चन नंबर सिक्स है, प्रश्न संख्या छह कह रहा है जनसंख्या 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला है। ऑप्शन ए है Azamgarh, option B Deoria, option C Jaunpur and option D Pratapgarh. तो इसका सही आंसर होगा सी जौनपुर, क्योंकि उत्तर प्रदेश में 2011 के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक लिंगानुपात जौनपुर जिले का है, इसके बाद आजमगढ़ का है, इसके बाद देवरिया का है, तब प्रतापगढ़ का है। तो ध्यान रखना है जौनपुर, आजमगढ़, देवरिया, प्रतापगढ़। और जौनपुर, आजमगढ़ 1000 से अधिक पॉपुलेशन, 1000 से अधिक लिंगानुपात वाला यह डिस्ट्रिक्ट है या जनपद है। तो हमेशा ध्यान रखना है उत्तर प्रदेश का लिंग सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जो डिस्ट्रिक्ट है, जिला है, जौनपुर है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बढ़ते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सात। प्रश्न संख्या सात कह रहा है क्वेश्चन नंबर सेवन, उत्तर प्रदेश में लिंग अनुपात का विभेद सर्वाधिक रूप से घाटा, सर्वाधिक रूप से घटा है। यहाँ पर मिसप्रिंट हो गया है, सर्वाधिक रूप से घाटा नहीं होगा, घटा है। ओके, आप लोग इसको घटा पढ़िएगा। उत्तर प्रदेश में लिंग अनुपात का विभेद सर्वाधिक रूप से घटा है। ऑप्शन ए कह रहा है उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ इकसठ से इकहत्तर के बीच, बी है 1971 से इक्यासी में, ऑप्शन सी कह रहा है 1981 से इक्यानवे में एंड ऑप्शन डी कह रहा है उन्नीस सौ इक्यानवे से 2001 में। तो इसका सही आंसर होगा डी। ओके, बढ़ते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर एट, प्रश्न संख्या आठ 2001 से 2011 के दौरान उत्तर प्रदेश में साक्षर व्यक्तियों की संख्या में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन ए कह रहा है अठारह दशमलव पाँच प्रतिशत, ऑप्शन बी कह रहा है ग्यारह दशमलव चार प्रतिशत, ऑप्शन सी कह रहा है तेरह दशमलव दो प्रतिशत एंड ऑप्शन डी है दस दशमलव पाँच प्रतिशत। तो इसका सही आंसर होगा बी, ग्यारह दशमलव चार प्रतिशत। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। बढ़ते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या नौ, जनगणना 2011 के आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश में शिशु लिंगानुपात है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। शिशु लिंगानुपात है तो शिशु लिंगानुपात कितना है? ऑप्शन ए है 933, ऑप्शन बी 902, ऑप्शन सी 916 एंड ऑप्शन डी नौ आठ सौ बानवे। ओके, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका सही आंसर होगा 902, यानी शिशु लिंगानुपात जो है वह 902 है 2011 के जनगणना के अनुसार अकॉर्डिंग। ओके, अगला है क्वेश्चन नंबर टेन यानी प्रश्न संख्या 10, उत्तर प्रदेश के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। कथन क्या है? फर्स्ट क्या रहा है, जनगणना 2011 के अनुसार साक्षरता 67.72 प्रतिशत थी। ऑप्शन सी कह रहा है, आप दूसरे नंबर का कह रहा है, कोड दूसरा कह रहा है सेकंड, जनगणना 2011 के अनुसार जनघनत्व आठ सौ उनतीस था। थर्ड कह रहा है जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक आबादी वाला नगर प्रयागराज था। और ऑप्शन चार कह रहा है जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक अनुसूचित जाति की आबादी वाला जिला सीतापुर है। यहाँ पर तो सीधे सीधे एक गलत ही दिखाई पड़ रहा है, वह है जो थर्ड नंबर पर है, जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक आबादी वाला नगर, आबादी वाला नगर प्रयागराज था, लेकिन सबसे लार्जेस्ट जनसंख्या तो प्रयागराज की है ही जिले में, लेकिन आबादी वाला यहाँ नगर कह रहा है। ओके, तो हमेशा ध्यान रखना, इस तरह के क्वेश्चन आपसे गलत करा देता है। अगर प्रयागराज जनपद कहेगा तब तो ये सही है, नगर कह रहा है तो यह गलत है। ओके, इसके बाद तो और सब सही हमें दिख रहा है। जनगणना 2011 के अनुसार साक्षरता ये सही ही है और जनघनत्व आठ सौ उनतीस यह भी सही है और सीतापुर नंबर चार यह भी सही है। इसका मतलब इसका कूट सही होगा एक दो और चार, एक दो चार किस कूट में है देखा जाए इसको, यही सही होगा।
तो इसका जो है कूट है डी है कह रहा है। ओके, तो देखिए एक दो और चार, तो एक दो चार इसका सही है, इसलिए इस आधार पर जो है कूट से क्वेश्चन सही किया जाता है। तो हमेशा ध्यान रखना है, अगर वही जिला दे देता यानी जनपद दे देता तो प्रयागराज भी सही होता है, इस बात को ध्यान रखना है। इसलिए इसका आंसर होगा एक दो और चार, तीन नहीं होगा। बढ़ते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या ग्यारह क्या कह रहा है? प्रश्न संख्या ग्यारह कह रहा है निम्न वक्तव्यों पर विचार कीजिए। कथन है, कारण है, रीजन एसेशन का ये क्वेश्चन है, इसी को कहते हैं। तो ये कह रहा है, कथन कह रहा है उत्तर प्रदेश में साक्षरता दर स्थिर तरीके से बढ़ रही है। कारण कह रहा है महिलाओं में साक्षरता दर की वृद्धि पुरुषों में वृद्धि दर के अनुरूप समगति नहीं रही है। ओके, तो यहाँ पर अब कूट से हमें निकालना है, तो इसका मतलब यह है कि उत्तर प्रदेश में साक्षरता दर स्थिर तरीके से बढ़ रही है, यह तो सही है। और कारण कह रहा है महिलाओं में साक्षरता दर की वृद्धि पुरुषों में वृद्धि दर के अनुपात में समगति नहीं रही है, यह भी सही है, ध्यान रखना। लेकिन दोनों एक दूसरे के पूरक नहीं है, इसलिए हमारे अकॉर्डिंग इसका आंसर होगा कथन ए कह रहा है ए और आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या है, तो यह तो सही नहीं होगा। बी कह रहा है ए और आर दोनों सही हैं परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं है, यही सही होगा। ओके, ए आर की सही व्याख्या नहीं है। आगे बढ़ते हम लोग प्रश्न संख्या बारह पर, यह क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, इसका सही आंसर बी होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हम लोग, और इसमें अन्य ऑप्शन था, अन्य ऑप्शन में सी कह रहा है ए सही है परंतु आर गलत है, यह होगा ही नहीं, ध्यान रखना है। और ऑप्शन डी कह रहा है ए गलत है परंतु आर से, यह भी नहीं होगा, इसका सही आंसर बी होगा। ए आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या नहीं है, व्याख्या सही नहीं है, ध्यान रखना है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या बारह क्या कह रहा है? उत्तर प्रदेश में क्षेत्रफल के आधार पर सर्वाधिक बड़ा जिला कौन सा है? यह तो बहुत इंपॉर्टेंट है और हमेशा पूछा जाता है, आप लोग भी बहुत अच्छे से जानते होंगे, लखीमपुर खीरी क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला है। ओके, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं हम लोग, प्रश्न संख्या तेरह, क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या रहा है? 2000 वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में प्रति एक हजार पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओके, और देखिए यह भी क्वेश्चन सीधे सीधे है, सिंपल है, और इसका सही आंसर हो जाएगा बी 912। ओके, यानी 2011 के जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में 1000 पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या, इसी को लिंगानुपात भी कहते हैं। अब ऐसे दे करके यह क्वेश्चन दे दिया जिससे कि आपसे गलत क्वेश्चन कराया जा सके, तो यह भी क्वेश्चन सीधे सीधे है, यानी लिंगानुपात कितना है, 912 है, आप लोग अच्छी तरह से जानते होंगे। प्रश्न नंबर चौदह, यानी प्रश्न संख्या चौदह क्या है, उत्तर प्रदेश के किस आर्थिक क्षेत्र में सर्वाधिक जनसंख्या निवास करती है? अब देखिए यह थोड़ा सा क्रिटिकल क्वेश्चन है, एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन ए कह रहा है पश्चिमी क्षेत्र, ऑप्शन बी पूर्वी क्षेत्र, ऑप्शन सी केंद्रीय क्षेत्र एंड ऑप्शन डी बुंदेलखंड। और यहाँ पर सर्वाधिक जनसंख्या कह रहा है, इस बात को ध्यान रखना है, इसलिए इसका सही आंसर होगा बी पूर्वी क्षेत्र। यानी उत्तर प्रदेश का जो पूर्वी क्षेत्र है यहाँ पर इन क्षेत्रों में जनसंख्या अधिक पाई जाती है या जनसंख्या अधिक है। ओके, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बढ़ते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या पंद्रह कह रहा है, निम्न में कौन जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जिला है? जनसंख्या के दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यूडीए मेंस में पूछा गया है, लेकिन यह यूपीपीसीएस में भी कई बार आया है, आरओ आरओ में भी यह क्वेश्चन आया है कि निम्न में कौन जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जिला है, यानी लार्जेस्ट पॉपुलेशन। ऑप्शन ए है Moradabad, option B Prayagraj, option C Ghaziabad and option D Lucknow. Okay, तो इसका सही आंसर होगा बी प्रयागराज। अभी हम लोग ऊपर के प्रश्न में डिस्कस किए हैं कि प्रयागराज राज जो जनपद है सबसे अधिक उत्तर प्रदेश का जनसंख्या वाला यानी लार्जेस्ट पॉपुलेशन वाला यह डिस्ट्रिक्ट है अथवा जनपद है, जिला है। प्रश्न संख्या सोलह कह रहा है, उत्तर प्रदेश के किस आर्थिक क्षेत्र में सर्वाधिक साक्षरता है? यहाँ पर ध्यान रखना है कि सर्वाधिक साक्षरता है या क्षेत्र के को बांट करके पूछा है, इसलिए भी इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन ए है केंद्रीय क्षेत्र, ऑप्शन बी बुंदेलखंड क्षेत्र में, ऑप्शन सी पूर्वी क्षेत्र में एंड ऑप्शन सी पश्चिम, ऑप्शन डी कह रहा है पश्चिमी क्षेत्र में। ओके, तो इसका सही आंसर होगा डी पश्चिमी क्षेत्र में। बढ़ते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या सत्रह का रहा है, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक किस धर्म के व्यक्ति निवास करते थे? किस धर्म के व्यक्ति निवास करते थे? तो यह भी क्वेश्चन बहुत इजी है। ऑप्शन ए है Jain, option B Hindu, option C बौद्ध एंड ऑप्शन डी मुस्लिम। तो यहाँ सीधे सीधे हो जाएगा इसका आंसर बी हिंदू। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक किस धर्म के व्यक्ति निवास करते हैं? तो हिंदू धर्म के व्यक्ति निवास करते हैं। और यहाँ पर ध्यान रखना है कि जो जैन धर्म है और बौद्ध धर्म है यह भी हिंदू धर्म की ब्रांच है, शाखा है। बस अंतर यही है कि ये लोग हिंदू धर्म में आस्थावान होते हैं, आस्तिक, और जैन और बौद्ध नास्तिक संप्रदाय से बिलोंग करते हैं, लेकिन यह हिंदू धर्म के ही सब सेक्ट है, यानी उप शाखा जिसको आप कहते हैं। बढ़ते हम लोग अगले प्रश्न की ओर।
प्रश्न संख्या 18 बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है। ओके, कह रहा है निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सुमेलित नहीं है। एक तरफ है डिस्ट्रिक्ट यानी जनपद, महिला, और दूसरी तरफ लिटरेसी यानी साक्षरता। कह रहा है कौन सुमेलित नहीं है, तो हमेशा ध्यान रखना इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये कई बार क्वेश्चन पूछा भी गया है पीसीएस में, उत्तर प्रदेश पीसीएस में और उत्तर प्रदेश पीसीएस मेंस के एग्जाम में भी जब ऑब्जेक्टिव था तो। ओके, 2019 के पहले भी ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। तो आइए इसको हम लोग देख लेते हैं कि इसमें से क्या सही नहीं होगा। फर्स्ट कह रहा है, ये कह रहा है कानपुर, कानपुर का पॉपुलेशन कह रहा है, सॉरी लिटरेसी कह रहा है साक्षरता 75.10 परसेंट। ओके, ऑप्शन बी कह रहा है लखनऊ का 71.50 परसेंट, गाजियाबाद कह रहा है सी 69.80 परसेंट, इटावा डी कह रहा है इटावा 58.49 परसेंट। तो यहाँ पर ध्यान रखना है कानपुर नगर का यह तो सही है और लखनऊ का भी सही है, गाजियाबाद का भी सही है, इटावा का सही नहीं है। तो इसमें गलत क्या होगा, सुमेलित क्या नहीं है, तो डी सुमेलित नहीं है। ओके, बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या 19 कह रहा है जनसंख्या 2011 के अंतिम आंकड़ों पर आधारित उत्तर प्रदेश से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। वन कह रहा है क्षेत्रफल में यह भारत का चौथा बड़ा राज्य है। टू दूसरा नंबर कह रहा है देश की जनसंख्या में इसका सोलह दशमलव पाँच वन यानी सोलह दशमलव फाइव वन परसेंट योगदान है। नंबर तीन कह रहा है इसका यौन अनुपात राष्ट्रीय औसत से अधिक है। और फिर नंबर चार कह रहा है इसकी साक्षरता दर राष्ट्रीय औसत से कम है। ओके, तो यहाँ पर ध्यान रखना है कि यह वन तो सही है, इसके बाद देश की जनसंख्या में इसका सोलह दशमलव पाँच एक प्रतिशत योगदान है, यह भी सही है। और यहाँ पर ध्यान रखना है कि जो थर्ड कह रहा है कि इसका यौन अनुपात यानी लिंगानुपात राष्ट्रीय औसत से अधिक है, यह गलत है, राष्ट्रीय औसत से कम है उत्तर प्रदेश का। ओके, और इसकी साक्षरता दर राष्ट्रीय औसत से कम है, यह भी सही है। इसका मतलब एक, दो और चार सही है, तीन सही नहीं है। तो इसमें आप ऑप्शन में देखा जाएगा तो ए में वन और टू दिया है, यह नहीं होगा। बी है टू एवं थ्री दिया है, यह भी नहीं होगा। डी कह रहा है थ्री एवं फोर, यह भी नहीं होगा। सी कह रहा है वन, टू एवं फोर, यही सही होगा। ओके, बढ़ते हम लोग अगले प्रश्न की ओर, और यह क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा भी गया है, हमेशा ध्यान रखिएगा आप लोग। अगले प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या बीस, प्रश्न संख्या 20 कह रहा है, जनगणना 2011 पर आधारित उत्तर प्रदेश के संबंध में निम्नलिखित कथनों में कौन सा सही नहीं है? ये कह रहा है, ग्रामीण जनसंख्या राज्य की कुल जनसंख्या का सतहत्तर दशमलव सात ज़ीरो प्रतिशत है। बी कह रहा है, पुरुष साक्षरता दर सतहत्तर दशमलव तीन प्रतिशत है। सी कह रहा है, जनघनत्व के संबंध में भारत में इसका क्रम बारहवां है। डी कह रहा है, न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला महोबा है। ओके तो इसमें से कह रहा है कौन सा सही नहीं है, यानी कौन कथन गलत है। और प्रश्न को एक बार फिर देख लीजिए, कह रहा है कि जनगणना 2011 पर आधारित उत्तर प्रदेश के संबंध में निम्नलिखित कथनों में कौन सही नहीं है। ओके तो यहाँ पर हमेशा ध्यान रखना है कि यह ए जो है सही है, ग्रामीण जनसंख्या राज्य की कुल जनसंख्या का सतहत्तर दशमलव सात ज़ीरो प्रतिशत, ओके, है, ये सही है। बी कह रहा है पुरुष साक्षरता सतहत्तर दशमलव तीन प्रतिशत है, यह भी सही है। और फिर सी कह रहा है जनघनत्व के संबंध में भारत में इसका क्रम बारहवां है, यह गलत है, सी जो है सही नहीं होगा। और डी जो है न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला महोबा, तो यह भी सही है, इसका सही आंसर सी नहीं होगा। ओके, कौन सही नहीं है तो सी सही नहीं होगा। तो इस प्रकार हम लोग बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या 21। बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या 21, क्वेश्चन नंबर 21 है, जनसंख्या 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित 10 लाख की जनसंख्या वाले नगरों का सही क्रम है। ऑप्शन ए कह रहा है कानपुर, लखनऊ, वाराणसी, आगरा। ऑप्शन बी कह रहा है कानपुर, लखनऊ, गाजियाबाद, आगरा। ऑप्शन सी कह रहा है गाजियाबाद, लखनऊ, कानपुर नगर तथा आगरा। ऑप्शन डी कह रहा है लखनऊ, कानपुर, वाराणसी और आगरा। तो इसमें सही आंसर होगा बी, कानपुर, लखनऊ, गाजियाबाद और आगरा। ओके, बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या 22 कह रहा है, उत्तर प्रदेश के संबंध में जनगणना 2011 पर आधारित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। फर्स्ट कह रहा है अनुसूचित जाति की जनसंख्या बीस दशमलव सात प्रतिशत है। नंबर दो कह रहा है पुरुष साक्षरता दर सतहत्तर दशमलव तीन जीरो प्रतिशत है। नंबर तीन है सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला गाजियाबाद है। और नंबर चार है नगरीय जनसंख्या बाईस दशमलव तीन जीरो प्रतिशत है। ओके, तो अब इसका सही क्या होगा तो वह हम लोग देख लेते हैं। तो इसमें अगर सही कूट का चयन किया जाए तो देखते हैं हम लोग कि कह रहा है कि ए वन थ्री, बी का रहा है टू थ्री और सी का रहा है टू तथा दो तथा चार, ऑप्शन डी का रहा है ये सभी। तो यहाँ पर ध्यान रखना है कि अनुसूचित जाति की जनसंख्या बीस दशमलव सात प्रतिशत है, यह सही है। पुरुष साक्षरता दर अभी हम लोग ऊपर के प्रश्न में देखे हैं तो यह भी सही है। सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला गाजियाबाद, डेंसिटी गाजियाबाद की यह भी सही है। नंबर चार का रहा है नगरीय जनसंख्या बाईस दशमलव तीन जीरो प्रतिशत है, यह भी सही है। यानी इसका सही आंसर होगा डी, उपरोक्त सभी होगा। ओके, तो इस तरह के क्वेश्चन आपसे एग्जाम में ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो इस तरह के प्रश्नों पर आप लोग ध्यान दीजिएगा। बढ़ते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, प्रश्न संख्या तेईस क्या रहा है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित चार नगरों यानी नगर निगम में से किसमें सबसे कम जनसंख्या थी? ओके, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसमें सबसे कम जनसंख्या थी? ऑप्शन ए है नगर निगम की बात कर रहा है, ध्यान रखना है आप लोगों को। A Kanpur, B Lucknow, C Agra and D Varanasi. तो इसका सही आंसर होगा डी वाराणसी। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 24, उत्तर प्रदेश में क्षेत्रफल के आधार पर सर्वाधिक छोटा जिला कौन सा है? क्षेत्रफल के आधार पर सर्वाधिक छोटा जिला कौन है? तो यह तो सबसे इंपॉर्टेंट है संत रविदास नगर, जो भदोही जिला था, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा था, नाम बदल करके उसका संत रविदास कर दिया गया है, संत रविदास जी के नाम पर भदोही का। ओके, अगर सबसे बड़ा जिला पूछेगा तो खीरी रहेगा, लखीमपुर खीरी, तो यह इंपॉर्टेंट है, हमेशा ध्यान रखिएगा आप लोग। बढ़ते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या 25, प्रश्न संख्या 25 क्या कह रहा है? उत्तर प्रदेश का सबसे घना बसा जिला कौन सा है? ऑप्शन ए है Gautam Buddha Nagar, B Ghaziabad, C Sant Kabir Nagar, D Kanpur Nagar. Okay, तो इसका सही आंसर होगा बी गाजियाबाद। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 26, उत्तर प्रदेश के किस आर्थिक क्षेत्र में सर्वाधिक महिला साक्षरता है? यह इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। ओके, तो ऑप्शन ए कह रहा है केंद्रीय क्षेत्र में, ऑप्शन बी बुंदेलखंड क्षेत्र में, ऑप्शन सी पूर्वी क्षेत्र में एंड ऑप्शन डी पश्चिमी क्षेत्र में। इसका सही आंसर होगा ए केंद्रीय क्षेत्र में। ओके, बढ़ते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर 27, उत्तर प्रदेश के किस आर्थिक क्षेत्र का जनघनत्व सर्वाधिक है? यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है परीक्षा के दृष्टिकोण से। ऑप्शन ए पूर्वी क्षेत्र, ऑप्शन बी पश्चिमी क्षेत्र का, ऑप्शन सी बुंदेलखंड का एंड ऑप्शन डी केंद्रीय क्षेत्र का। तो इसका सही आंसर होगा ए पूर्वी क्षेत्र का। ओके, पॉपुलेशन भी अधिक है तो डेंसिटी भी अधिक होगा, हमेशा ध्यान रखना है।
अगले प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या 28, जनगणना 2011 के अनुसार सबसे कम जनसंख्या वाला जिला है। उत्तर प्रदेश पीसीएस 2011 में भी पूछा गया है। तो सबसे पर प्रश्न कह रहा है जनगणना 2011 के अनुसार सबसे कम जनसंख्या वाला जिला है। Okay, option A Chitrakoot, option B Hamirpur, option C Mahoba and option D Shravasti. तो इसका सही आंसर होगा सी। ओके, बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। Question number 29, question number 29 कह रहा है दो जनगणना 2011 के अनुसार निम्न में से कौन समाज सर्वाधिक साक्षर है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यह क्वेश्चन भी आपसे एग्जाम में पूछा गया है। ऑप्शन ए कह रहा है बौद्ध, ऑप्शन बी ईसाई, option C Jain and option D Sikh. इसका सही आंसर होगा सी जैन। बढ़ते हैं प्रश्न संख्या 30 पर। 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस जिले में सबसे कम महिला साक्षरता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रश्न संख्या 30, ऑप्शन ए बलिया में, option B Deoria, option C Gorakhpur and option D Shravasti. इसका सही आंसर होगा डी श्रावस्ती। यह इंपॉर्टेंट प्रश्न है। बढ़ते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या 31, क्वेश्चन नंबर 31, उत्तर प्रदेश भारत का सबसे अधिक आबादी वाला राज्य है और जनगणना 2011 तक दी गई संख्या के अनुसार इसकी आबादी घनत्व प्रति वर्ग किलोमीटर है। ओके, यानी घनत्व पूछ रहा है, डेंसिटी पूछ रहा है। तो ऊपर के प्रश्न में हम लोगों ने देखा है 800, उत्तर प्रदेश का जो जनघनत्व है आठ सौ उनतीस है, तो इसका सही आंसर ए हो जाएगा। ओके, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं हम लोग। प्रश्न संख्या 32, प्रश्न संख्या 32, उत्तर प्रदेश की जनसंख्या किस देश से अधिक है? तो ये ध्यान रखना है, उत्तर प्रदेश की जनसंख्या किस देश से अधिक है? इसकी जो जनसंख्या है वह पाकिस्तान देश से अधिक है, बांग्लादेश से अधिक है, जापान देश से अधिक है। ओके, इसलिए इसका सही आंसर होगा डी, यानी किस देश से अधिक है तो वन हो जाएगा, इसके बाद थ्री हो जाएगा और फोर हो जाएगा। इन देश से उत्तर प्रदेश की जनसंख्या या पॉपुलेशन अधिक है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री कह रहा है जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले की साक्षरता दर सबसे कम है? तो थर्टी थ्री कह रहा है कि जिले की साक्षरता दर सबसे कम है। Option A Shravasti, B Balrampur, C Gonda, D Maharajganj. इसका सही आंसर होगा ए श्रावस्ती। ओके, बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या थर्टी फोर यानी प्रश्न संख्या चौंतीस कह रहा है कूट का प्रश्न है, इसलिए इसको कूट भी देख लिया जाए अच्छे से। उत्तर प्रदेश के निम्न चार जनपदों को 2011 की जनगणना के अनुसार अनुसूचित जातियों की जनसंख्या के अवरोही यानी घट, घटते क्रम में व्यवस्थित कीजिए। दिए गए कूट की सहायता से अपना सही उत्तर चुनिए। ओके, वन नंबर एक दिया है श्रावस्ती, नंबर दो बलरामपुर, नंबर तीन बहराइच और नंबर चार खीरी दिया है। ओके, तो यहाँ पर ध्यान रखना है कि अवरोही क्रम में बढ़ते से घटते क्रम में चलना है। तो इसमें अगर जनसंख्या की बात कही जाए तो नंबर एक लखीमपुर खीरी में सबसे अधिक है, ध्यान रखना है। अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या तो चार पहले आ जाएगा, इसके बाद फिर लख लखीमपुर खीरी के बाद बलरामपुर आ जाएगा तो दो आ जाएगा, लखीमपुर खीरी और बलरामपुर आ जाएगा। इसके बाद हम लोग देखते हैं कि बहराइच आ जाएगा, तीन नंबर आ जाएगा, इसके बाद नंबर एक श्रावस्ती आ जाएगा। ओके, तो इसका सही आंसर होगा four two three one. Four two three one किसमें है? बी का रहा है फोर थ्री, तो फोर थ्री ये होगा नहीं। ए का रहा है वन टू थ्री फोर, यह भी नहीं होगा। सी का रहा है फोर टू थ्री वन, यही सही है। ओके, यानी क्वेश्चन नंबर चौंतीस का जो सही है आंसर होगा सी होगा। बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। Question number question number thirty five यानी प्रश्न संख्या पैंतीस कह रहा है 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश के अधिकतम घनी आबादी एवं न्यूनतम घनी आबादी वाले जिले क्रमशः हैं। ओके, तो यहाँ पर ऑप्शन ए करा है इलाहाबाद तथा महोबा, तो इलाहाबाद तथा महोबा। बी कह रहा है गाजियाबाद तथा ललितपुर, सी कह रहा है कानपुर नगर सोनभद्र, डी कह रहा है वाराणसी ललितपुर। तो यहाँ पर ध्यान रखना है कि घनी आबादी डेंसिटी वाला कह रहा है, उत्तर प्रदेश का अधिकतम जनघनत्व वाला और न्यूनतम जनघनत्व वाला यानी डेंसिटी वाले जिले की बात कर रहा है। तो सबसे जनघनत्व वाला जिला गाजियाबाद है और सबसे कम ललितपुर है, तो इसका सही आंसर भी होगा गाजियाबाद तथा ललितपुर। ओके, बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या थर्टी सिक्स यानी क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स यानी छत्तीस क्या रहा है, वयस्क लिंगानुपात में उत्तर प्रदेश का देश के सभी राज्यों संघीय क्षेत्रों में कौन सा स्थान है? ओके, तो ऑप्शन ए कह रहा है पच्चीसवां, ऑप्शन बी छब्बीसवां, ऑप्शन सी सत्ताईसवां एंड ऑप्शन डी उनतीसवां। इसका सही आंसर होगा डी उनतीसवां। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन यानी प्रश्न संख्या सैंतीस कह रहा है 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जिलों को उनके जनसंख्या आकार के अनुसार अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए एवं नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। ओके, तो सही उत्तर का चुनाव करना है और अवरोही क्रम में दिया गया है। ओके, अवरोही क्रम में व्यवस्थित करना है और किसके आधार पर 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़े के अनुसार उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जिलों को जनसंख्या के आकार पर, यानी जनसंख्या के आधार पर जो लार्जेस्ट जनसंख्या है उनको पहले रखना है, इसके बाद क्रमशः आना है। ओके, तो यहाँ पर ध्यान रखना है कि प्रयागराज जो जिला है उत्तर प्रदेश का सबसे अधिक यानी लार्जेस्ट पॉपुलेशन वाला डिस्ट्रिक्ट है, तो यह तो नंबर एक पर आ जाएगा। इसके बाद हम लोग देखते हैं कि आ जाएगा आजमगढ़, गाजियाबाद, इसके बाद गाजियाबाद आ जाएगा, तीन नंबर आ जाएगा। ओके, और इसके बाद आ जाएगा दो नंबर आजमगढ़, इसके बाद आ जाएगा लखनऊ। तो इस प्रकार इसका सही आंसर हो जाएगा ए, सैंतीस का सही आंसर ए हो जाएगा, यानी प्रयागराज, गाजियाबाद, आजमगढ़ और लखनऊ। ओके, अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, उत्तर प्रदेश के किस आर्थिक क्षेत्र में सर्वाधिक लिंगानुपात है? ऑप्शन ए पूर्वी क्षेत्र में, ऑप्शन बी पश्चिमी क्षेत्र में, ऑप्शन सी केंद्रीय क्षेत्र में एंड ऑप्शन डी बुंदेलखंड क्षेत्र में। तो इसका सही आंसर होगा ए पूर्वी क्षेत्र में। अगला प्रश्न कह रहा है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन कह रहा है सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य है। Option A Madhya Pradesh, option B Uttar Pradesh, option C Bihar and option D Rajasthan. तो यह तो सीधे सीधे इसका सही आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश, क्योंकि सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य कर रहा है तो उत्तर प्रदेश भारत का पॉपुलेशन के दृष्टिकोण से नंबर एक स्थान पर है, यानी प्रथम स्थान पर है, तो ये तो अपने आप आंसर सही हो जाएगा। ओके, अगले प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर प्रश्न संख्या चालीस, प्रश्न संख्या चालीस कह रहा है उत्तर प्रदेश की कितने प्रतिशत जनसंख्या ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करती है? ओके, तो ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करती है, इसको देख लिया जाए। ऑप्शन ए कह रहा है seventy nine point two two प्रतिशत, ऑप्शन बी कह रहा है एट्टी पॉइंट फाइव फाइव प्रतिशत, ऑप्शन सी कह रहा है seventy seven point seven two प्रतिशत, ऑप्शन डी कह रहा है एट्टी पॉइंट जीरो फाइव प्रतिशत। ओके, यानी परसेंट। तो इसका सही आंसर जो होगा वह सी होगा। हमेशा ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
कि उत्तर प्रदेश की कितने प्रतिशत जनसंख्या ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करती है, तो सतहत्तर दशमलव सात दो प्रतिशत जनसंख्या ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करती है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर 41 है, प्रश्न संख्या 41 है। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की जनसंख्या देश की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? यह भी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ओके, ऑप्शन ए का रहा है सत्रह दशमलव चार नौ प्रतिशत, ऑप्शन बी है सोलह दशमलव पाँच एक प्रतिशत, ऑप्शन सी है चौदह दशमलव छः नौ प्रतिशत और ऑप्शन डी का रहा है पंद्रह दशमलव चार एक प्रतिशत। तो इसका सही आंसर होगा बी, सोलह दशमलव पाँच एक प्रतिशत। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या बयालीस, क्वेश्चन नंबर 42, उत्तर प्रदेश की कितने प्रतिशत जनसंख्या नगरीय क्षेत्रों में निवास करती है? ओके, तो नगरीय क्षेत्रों में निवास करती है, यह भी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है आप लोगों को। ऑप्शन ए कह रहा है बीस दशमलव सात आठ प्रतिशत, ऑप्शन बी कह रहा है उन्नीस प्रतिशत, ऑप्शन सी कह रहा है बाईस दशमलव दो आठ प्रतिशत और ऑप्शन डी कह रहा है अट्ठारह दशमलव पाँच पाँच प्रतिशत। तो इसका सही आंसर होगा C, twenty two point two eight percent. यह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। बढ़ते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है question number forty three. Okay, question number forty three कह रहा है, कथन कारण का प्रश्न है रीजन का। तो कथन कह रहा है उत्तर प्रदेश मूलतः एक ग्रामीण राज्य है। आप कारण कह रहा है इसकी कुल जनसंख्या का बाईस दशमलव दो आठ प्रतिशत नगरों में रहता है। ओके, तो इसमें सही की बात कर रहा है तो उत्तर प्रदेश मूलतः एक ग्रामीण राज्य है, यह तो सही है हंड्रेड परसेंट। कारण कह रहा है इसकी कुल जनसंख्या का बाईस दशमलव दो आठ प्रतिशत नगरों में रहता है, यह भी सही है। तो दोनों सही है, दोनों एक दूसरे के पूरक भी है। तो इसका सही आंसर मेरे अकॉर्डिंग होगा ए। ओके, ए और आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या है, यही आंसर इसका एग्जैक्ट सही होगा। तो यह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं एग्जाम में। बढ़ते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या क्वेश्चन नंबर 44, प्रश्न संख्या 44। ओके, 44 क्या कह रहा है? जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश के निम्न नगरों में 10 लाख से अधिक जनसंख्या का सही क्रम कह रहा है। तो सही क्रम की बात कह रहा है, 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले नगरों की बात कर रहा है। ऑप्शन ए कह रहा है कानपुर, लखनऊ, वाराणसी, आगरा। बी कह रहा है कानपुर, लखनऊ, आगरा, वाराणसी। सी कह रहा है लखनऊ, कानपुर, आगरा, वाराणसी। डी कह रहा है लखनऊ, कानपुर, वाराणसी, आगरा। तो इसका सही आंसर होगा बी, कानपुर, लखनऊ, आगरा और वाराणसी। ओके, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 45, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला सबसे कम जनसंख्या का घनत्व धारण करता है या सबसे कम डेंसिटी वाला जिला है? ओके, तो इसका भी आंसर सीधे सीधे हम लोग देख लेते हैं। ऑप्शन ए कह रहा है Agra, B Prayagraj, C Kanpur and D Lalitpur. तो इसका सही आंसर ललितपुर हो जाएगा। ललितपुर जिले का जो जनसंख्या घनत्व है वह सबसे कम है। ओके, अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 46, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जिलों को जनसंख्या 2011 के अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। ओके, तो यह कह रहा है अवरोही क्रम में व्यवस्थित करना है किसको, जिलों को जनसंख्या के अवरोही क्रम में। तो जनसंख्या के अवरोही क्रम में इसे व्यवस्थित करना है, तो इसका प्रयागराज, गोरखपुर, लखनऊ और मथुरा। तो यहाँ पर ध्यान रखना है कि प्रयागराज नंबर एक जनसंख्या के दृष्टिकोण से है तो नंबर एक पर हो जाएगा। इसके बाद लखनऊ आ जाएगा, दो नंबर पर हो जाएगा लखनऊ, और इसके बाद गोरखपुर आ जाएगा तीसरे नंबर पर, इसके बाद चार पर मथुरा आ जाएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक तीन दो चार। तो एक तीन दो चार इसका पहला आंसर ही सही होगा। ओके, प्रयागराज नंबर एक पर है, ध्यान रखना, इस तरह के क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। बढ़ते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर 47 यानी प्रश्न संख्या सैतालीस कह रहा उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल संपूर्ण भारत के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? ऑप्शन ए है seven point nine seven percent, option B कह रहा है nine point nine seven percent, option C कह रहा है ten point nine seven percent, option D कह रहा है सेवन पॉइंट थ्री थ्री प्रतिशत या परसेंट। तो यही सही होगा, exact seven point three three percent है। ओके, या कई बार एग्जाम में पूछा गया है संपूर्ण भारत के क्षेत्रफल का। बढ़ते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या 48 है। 48 का रहा है जनगणना 2011 के अनुसार निम्न कथनों में से कौन से सही है? तो कौन से सही है? वन का रहा है न्यूनतम साक्षरता दर वाला जिला श्रावस्ती है, और यह कह रहा है सही है, हमेशा ध्यान रखना है। सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला देवरिया है, तो यहाँ ध्यान रखना है सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला देवरिया होगा ही नहीं, क्योंकि आगे के ऊपर के प्रश्नों में हम लोग देखे हैं उत्तर प्रदेश का जिला जौनपुर है, आजमगढ़ है। इसके बाद कह रहा है कि न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला ललितपुर होगा तो यह तो सही है। न्यूनतम साक्षरता वाला दर वाला जिला श्रावस्ती, यह भी सही है तो एक भी सही है, दो गलत है और तीन का रहा है। न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला डेंसिटी वाला जो जिला ललितपुर है तो यह भी सही है। एक और ऑप्शन है, इसको भी हम लोग निकाल लेते हैं तो सही उत्तर का चयन भी करना है तो कर लिया जाएगा। सही चयन का कूट करना है, ओके। तो चार नंबर में भी देख लिया जाए तो इसका क्या होगा। नंबर चार है, नगर निगम क्षेत्र जनसंख्या के आधार पर सर्वाधिक जनसंख्या वाला नगर कानपुर है, ओके। तो यहाँ पर ध्यान रखना है कि इसमें जो सही आंसर होगा, कूट पर हम लोग चलते हैं तो देवरिया दो तो नहीं होगा, एक तीन, एक तीन जिसमें होगा वही सही है, तो इसका सही आंसर जो होगा एक तीन होगा, ओके। बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है question number forty nine. Forty nine का रहा है 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में सबसे कम अनुसूचित जनजाति जनसंख्या वाला जिला है। 49 तो ऑप्शन ए कह रहा है Bahraich, option B Baghpat, option C Balrampur, option D Banda. तो इसमें जो सही आंसर होगा वो बी होगा, बागपत होगा। उनचास का सही आंसर होगा बी। बढ़ते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या पचास, पचास कह रहा है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, उत्तर प्रदेश के निम्न चार जनपदों को 2011 की जनगणना के अनुसार अनुसूचित जाति की जनसंख्या के अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। हमेशा ध्यान रखिएगा, अवरोही और आरोही क्रम दे करके आपसे क्वेश्चन ज़्यादा गलत कराता है, तो इस प्रकार के जो क्वेश्चंस हैं उन पर अधिक आप लोग प्रैक्टिस करिएगा कि जिससे प्रश्न एग्जाम में गलत ना हो। कह रहा है सही उत्तर चुनिए, कूट की सहायता से सही उत्तर चुनने की बात कर रहा है। प्रश्न को एक बार फिर हम लोग देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश के निम्न चार जनपदों को 2011 की जनगणना के अनुसार अनुसूचित जाति की जनसंख्या के अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। नीचे दिए गए कूट की सहायता से अपना सही उत्तर। नंबर एक है श्रावस्ती, नंबर दो बलरामपुर, नंबर तीन बहराइच और नंबर चार खीरी। ओके, तो अवरोही क्रम से बढ़ते से घटते क्रम में हमें चलना है। ओके, तो यहाँ पर ध्यान रखना है कि इसका अवरोही क्रम घटते से बढ़ते क्रम में अगर चला जाएगा तो यहाँ पर सबसे जो अधिक होगा वह खीरी होगा, इस इसके पहले बहराइच होगा, इसके पहले बलरामपुर होगा और इसके पहले श्रावस्ती होगा। तो सबसे कम में श्रावस्ती हो जाएगा, बलरामपुर हो जाएगा, बहराइच हो जाएगा और खीरी हो जाएगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वह ए हो जाएगा। ओके, अगले प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या फिफ्टी वन, पचास इक्यावन। प्रश्न संख्या इक्यावन क्या कह रहा है? कथन कारण का क्वेश्चन है। भारत का सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य उत्तर प्रदेश आर्थिक दृष्टि से एक पिछड़ा हुआ राज्य है। ओके, कारण कह रहा है राज्य के विभिन्न भागों के विकास स्तर में स्पष्टता, स्पष्ट भिन्नता मिलती है। कारण को एक बार फिर हम लोग पढ़ लेते हैं। राज्य के विभिन्न भागों के विकास स्तर में स्पष्ट स्पष्ट भिन्नता मिलती है। ओके, तो इसका जो सही आंसर होना चाहिए, आ, आप ऑप्शन कथन कह रहा है भारत का सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य उत्तर प्रदेश आर्थिक दृष्टि से एक पिछड़ा हुआ राज्य है, यह सही है। ओके, कह रहा है राज्य के विभिन्न भागों के विकास स्तर में स्पष्ट भिन्नता मिलती है, यह भी सही है। यानी कथन और कारण दोनों सही है, लेकिन एक दूसरे के पूरक नहीं है। तो इसका मतलब इसका सही आंसर होना चाहिए ये नहीं होगा। ये कह रहा है कि ए तथा आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या यह नहीं होगा। बी कह रहा है ए और आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या नहीं है, यही सही होगा। ओके, सही व्याख्या नहीं है। ऑप्शन सी कह रहा है ए सही है परंतु आर गलत है, यह नहीं होगा। डी कह रहा है ए गलत है परंतु आर सही है, यह भी नहीं होगा। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 52, प्रश्न संख्या बावन क्या कह रहा है? कह रहा है उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में सर्वाधिक जनजातीय जनसंख्या वाला जनपद कौन सा है? जनजातीय जनसंख्या वाला जनपद। ओके, तो ऑप्शन ए कह रहा है Sonbhadra, option B Mirzapur, option C Kheri, option D Bijnor. इसका सही आंसर होगा ए सोनभद्र। और यह क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं। क्वेश्चन नंबर 53 कह रहा है भारत की जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले की साक्षरता दर सर्वाधिक है? समीक्षा अधिकारी 2018 में भी यह क्वेश्चन पूछा गया है, ध्यान रखना है। तो ऑप्शन ए कह रहा है Prayagraj, option B Varanasi, option C Bareilly और ऑप्शन डी गाजियाबाद। और सर्वाधिक साक्षरता की बात कर रहा है तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी गाजियाबाद, लिटरेसी की बात कर रहा है। ओके, अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 54, चौवन, प्रश्न संख्या चौवन कह रहा है उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा नगर समूह है। ऑप्शन ए कह रहा है कानपुर नगर समूह, ऑप्शन बी लखनऊ नगर समूह, ऑप्शन सी प्रयागराज नगर समूह, ऑप्शन डी आगरा नगर नगर समूह। इसका सही आंसर होगा कानपुर नगर समूह। ओके, अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 55, उत्तर प्रदेश में अनुसूचित जाति की सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अभी हम लोग ऊपर भी देखे हैं कि लार्जेस्ट पॉपुलेशन वाला अनुसूचित जाति का। ऑप्शन ए है Hardoi, B Unnao, C Sonbhadra, D Sitapur. Okay, तो इसका सही आंसर हो जाएगा सर्वाधिक अनुसूचित जाति की सर्वाधिक जनसंख्या वाला, अनुसूचित जाति की बात कर रहा है सीतापुर। ओके, अगला प्रश्न कह रहा है उत्तर प्रदेश में अनुसूचित जाति की न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला। तो न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला कौन होगा? ऑप्शन ए कह रहा है Agra, option B Rampur, option C Etawah and Baghpat. तो इसका बागपत। तो सबसे अधिक सर्वाधिक सीतापुर और सबसे न्यूनतम जो है बागपत होगा। यह इंपॉर्टेंट है। बढ़ते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर 57, 57 कह रहा है 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जनपदों में किसमें महिला साक्षरता दर सबसे कम है? यूपीपीसीएस 2018 में भी यह क्वेश्चन आया है। ओके, तो यह क्वेश्चन कई बार रिपीट हुए हैं, हम लोग ऊपर भी देखे हैं। ऑप्शन ए कह रहा है Rampur, B Balrampur, C Shravasti and D Bahraich. इसका सही आंसर होगा श्रावस्ती। ओके, बढ़ते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर 58, 58 कह रहा है सबसे कम जनसंख्या घनत्व उत्तर प्रदेश के किस जिले का है? तो यह भी कई बार क्वेश्चन पूछा गया एग्जाम में, तो सीधे हम लोग आंसर पर आ जाते हैं ललितपुर। महोबा नहीं होगा, चित्रकूट नहीं होगा, कौशाम्बी नहीं होगा। अब तो आप लोगों को यह क्वेश्चन रट गया होगा, याद हो गया होगा कि ललितपुर का डेंसिटी सबसे कम है। ओके, तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है 58 का बी। बढ़ते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर 59 यानी प्रश्न संख्या उनसठ, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में पुरुषों की साक्षरता का प्रतिशत निम्नलिखित में से क्या है? ओके, तो निम्नलिखित में से क्या है? ऑप्शन ए कह रहा है 45.16%, बी कह रहा है 49.06%, सी कह रहा है 68.80 प्रतिशत परसेंट, डी कह रहा है 77.3%। ओके, तो इसका सही आंसर होगा डी, सतहत्तर दशमलव तीन प्रतिशत यानी 77.3%। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 60, क्या रहा है 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में स्त्रियों की साक्षरता का प्रतिशत निम्नलिखित में से क्या है? यह भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, हमेशा ध्यान रखिएगा आप लोग। ऑप्शन ए कह रहा है 38.76%, ऑप्शन बी कह रहा है 57.2%, ऑप्शन सी कह रहा है 42.20% और ऑप्शन डी कह रहा है 23.70%। तो इसका सही आंसर होगा बी होगा 57.2 परसेंट या प्रतिशत। ओके, बढ़ते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। Question number sixty one, question number sixty one कह रहा 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की साक्षरता का निम्नलिखित में से क्या प्रतिशत है? तो उत्तर प्रदेश की साक्षरता का क्या प्रतिशत है? ऑप्शन ए कह रहा है fifty six point three zero percent, B कह रहा है forty one point six zero percent, option C कह रहा है thirty four point four three percent, option D कह रहा है sixty seven point seven two percent. Okay, तो इसका सही आंसर होगा डी। यह भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओके, बढ़ते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर है सिक्सटी टू, उत्तर प्रदेश के संबंध में निम्न कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? ऑप्शन ए कह रहा है कौन सा सही नहीं है, हमेशा ध्यान रखना यानी गलत है। जनसंख्या की जनसंख्या की दृष्टि से जनसंख्या की क्वेश्चन कर रहा है सिक्सटी टू, उत्तर प्रदेश के संबंध में निम्न कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? ऑप्शन ए कह रहा है जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा जिला महोबा है। ऑप्शन बी कह रहा है न्यूनतम साक्षरता वाला जिला श्रावस्ती है। ऑप्शन सी कह रहा है न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला बदायूं है। और ऑप्शन डी कह रहा है सर्वाधिक क्षेत्र वाला यानी क्षेत्रफल वाला जिला खीरी है। खीरी से तात्पर्य लखीमपुर खीरी। ओके, तो यहाँ पर देखा जाए तो जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा जिला महोबा यह तो सही है, न्यूनतम साक्षरता वाला जिला श्रावस्ती यह भी सही है, न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला यह गलत है। ओके, और सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला लखीमपुर खीरी यह भी सही है। तो इसका कौन सही नहीं है? तो सी सही नहीं होगा। ओके, यहाँ पर ध्यान रखना है सी सही नहीं होगा। लिंगानुपात वाला जिला बदायूं का रहा है, बदायूं नहीं होगा तो यह गौतम बुद्ध नगर होगा, इसलिए यह गलत है। बढ़ते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 63, 2011 की जनगणना के अनुसार कितने प्रतिशत स्लम स्लम आबादी राज्य में निवास करती है? यानी 2011 के अनुसार कितने प्रतिशत स्लम यानी गंदी बस्तियों में लोग निवास करते हैं। स्लम से तात्पर्य गंदी बस्तियों में लोग निवास करते हैं। ऑप्शन ए है बारह प्रतिशत, ऑप्शन बी नाइन पॉइंट फाइव प्रतिशत, option C ten percent and option D eleven point five percent. Okay, तो इसका सही आंसर होगा B nine point five percent. Question number sixty four कह रहा है उत्तर प्रदेश में किस धर्म की आबादी सबसे कम है? ध्यान रखना यह भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। सिक्सटी फोर भी। ऑप्शन ए है बौद्ध, option B Jain, option C Parsi and ईसाई। इसका सही आंसर होगा बी जैन। ओके, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या सिक्सटी फाइव कह रहा है, सिक्सटी फाइव कह रहा है राज्य में सर्वाधिक स्लम आबादी किस जनपद में है? यह भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। Option A Meerut, option B Varanasi, option C Ghaziabad, option D Lucknow. इसका सही आंसर होगा मेरठ। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर 66, 66 कह रहा है उत्तर प्रदेश की कुल कार्यशील आबादी में कितने प्रतिशत कृषक हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ऑप्शन ए कह रहा है थर्टी सेवन प्रतिशत, ऑप्शन बी कह रहा है थर्टी वन प्रतिशत, ऑप्शन सी कह रहा है ट्वेंटी नाइन प्रतिशत और ऑप्शन डी कह रहा है थर्टी टू पॉइंट नाइन प्रतिशत। ओके, तो इसका सही आंसर होगा सी। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर 67 कह रहा है स्लम आबादी में उत्तर प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? यह भी इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन ए कह रहा है प्रथम, ऑप्शन बी द्वितीय, ऑप्शन सी तृतीय एंड ऑप्शन डी चतुर्थ। इसका सही आंसर होगा फोर्थ, यानी चतुर्थ स्थान है। अगला प्रश्न कह रहा है 68, क्वेश्चन नंबर 68 कह रहा है देश में अनुसूचित जाति की जनसंख्या प्रतिशत में उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? अनुसूचित जाति की जनसंख्या प्रतिशत में कह रहा है, परसेंट में। ओके, तो ऑप्शन ए प्रथम, ऑप्शन बी द्वितीय, ऑप्शन सी तृतीय एंड ऑप्शन डी चतुर्थ। तो इसका सही आंसर होगा चतुर्थ, फोर्थ है। अगला प्रश्न कह रहा है 69 क्वेश्चन कह रहा है 2011 के अनुसार राज्य में शिशु लिंगानुपात है। ओके, तो शिशु लिंगानुपात कितना है? तो सीधे इस आंसर पर ही हिट हम लोग कर लेते हैं, 902 है। हमेशा ध्यान रखना है, उत्तर प्रदेश में शिशु लिंगानुपात 902 है। तो इस प्रकार पॉपुलेशन से रिलेट यानी जनसंख्या से संबंधित कुल 69 लगभग 70 क्वेश्चंस हम लोगों ने देखा और आप लोग इन प्रश्नों को अच्छे से देखिएगा, एग्जाम के लिए बहुत ही लाभप्रद होंगे। फिर हम लोग इंपॉर्टेंट प्रश्नों की श्रृंखला के साथ मिलते हैं अगले भाग में, अगले सेशन में।